ओम रुद्रनाथ महादेवाय नमः। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों आपकी दुश्मनी में पागल बन चुका है। इस नाम का रिश्तेदार और यह आपकी दुश्मनी में किसी भी हद तक जाने को तैयार है। आज इसका नाम और उसका घर जान लो, क्योंकि आपके ऊपर भयानक तांत्रिक क्रिया करवा रहा है और इस तांत्रिक क्रिया में तुम्हारे अपने लोग भी शामिल हैं जो तुम्हें बर्बाद करने वाले हैं। अगर आज आप इस वीडियो को देखेंगे तो आप बहुत बड़े मुसीबत से बच जाएंगे और अगर अनदेखा करने की गलती की तो बहुत पछताओगे। दोस्तों, रिश्तेदार से एक ऐसा रिश्ता होता है जिन्हें हम अपना समझते हैं, जिन्हें हम अपना मानते हैं, लेकिन जो धोखा आपको अपनों से मिलने वाला है वह अपने आज से पहले कभी नहीं सोचा होगा। इस रिश्तेदार की काली करतूत आज मैं बाहर लाकर रहूंगा। आपने बहुत धोखे का लिए, आपने बहुत दुख झेल लिया, लेकिन अब और नहीं दोस्तों। चलिए सबसे पहले आप सभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि लाइक करना बिल्कुल निशुल्क है, और कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य ही लिख दीजिएगा। दोस्तों, आज आप बिल्कुल अपने दोनों कान लगाकर इस वीडियो को सुने और इस रिश्तेदार का जब मैं नाम बताऊंगा तब आपके पैरों तले भी जमीन खिसक जाएगी सुनकर, क्योंकि जो हुआ सो हुआ, लेकिन आने वाले समय को आप रोक सकते हैं। अगर आपको बर्बाद नहीं होना है तो इस वीडियो को जरूर देखना। मित्रों, आप सभी को बता दें कि आप अपने जीवन काल में जितना मेहनत कर रहे हैं उतना आपको फल नहीं मिल पा रहा है। शायद आपके पास पैसे बिल्कुल भी नहीं टिकते हैं। जिन मित्रों मुश्किल से आप धन को थोड़ा बहुत कमाते भी है तो मित्रों वह धन इधर से उधर चला जाता है। जी मित्रों, अगर आप अपने जीवन काल में मेहनत करके थोड़ा सा पैसा कमाते हैं तो मित्रों वह पैसा भी आपका किसी न किसी विघ्न बाधाएं में कट जाता है, तो व्यर्थ के खर्चे में पीछे चले जाते हैं। जी हां मित्रों, शादी। मित्रों, आप सभी को बता दें कि देश में रोजगार कारोबार में आप जो भी कार्य कर रहे हैं तो उनमें आपको लगातार घाटा ही घाटा देखने को मिल रहा है। मित्रों, लगातार आप सभी के काम में मुसीबतें अड़चने चली आ रही हैं। कोई नई मुसीबत आप सभी के काल में आ जाती है। जब एक पुराना मुसीबत आप सभी के जीवन काल में खत्म होते हैं तो एक प्रकार से कहें तो मित्रों, सफलता का मुंह आप पिछले कई में पहले देखे थे। मित्रों, खुशियां मानो आप सभी के जीवन काल में अब रूठ गई हैं। मित्रों, जीवन आप सभी का चल रहा है, लेकिन मित्रों हम आप सभी को बता दें कि दुख सभी के जीवन काल में आते हैं। दुख सबको ही देखते हैं, लेकिन मित्रों उस दुख में साहस के साथ आपके जैसा कोई व्यक्ति रह नहीं पाता। ये तो पिछले समय में आपने जो साहस दिखाए थे, जो मित्रों हिम्मत से आपने काम लिए थे, बहुत ही बड़ी बड़ी मुश्किल परिस्थितियों में भी आप डट कर कर रहे थे, वे हर कोई इंसान का नहीं कर सकता। यह व्यक्तित्व, यही स्वभाव आपको ईश्वर की नजरों में सर्वपंथ बनाकर रखता है और आने वाले शुरू में आपको जीत मिलती है। मित्रों, आपकी राशि की बस यही एक सबसे बड़ी खासियत है।
मित्रों मित्रों, हम आप सभी को बता दें कि अब आप सभी की जीवन काल में बहुत अच्छी खुशी उभरी आप सभी को मिलने वाली है। आपके जीवन में पहले एक से बढ़कर एक परेशानी आ रही थी। आप शुरू के काल में परेशानियां समाप्त नहीं होती मित्रों, दूसरी परेशानी आ जाती है। लेकिन मित्रों, अब आप सभी को बता दें कि जून काल में अब खुशखबरी का दौर आने वाले हैं। मित्रों, समय बदलता है और शिव समय के साथ ग्रहों की स्थिति बदली है, जिनके कारण मित्रों आप सभी को खुशखबरी के एक नए दौर की शुरुआत होने वाली है। खुशखबरी की एक नई स्थिति आप देख पाएंगे दोस्तों। मित्रों, हम आप सभी को बता दें कि पिछला जीवन आपके लिए बहुत ज्यादा नुकसानदायक रहा है। मित्रों, पिछले ही में आपको बहुत सारे व्यापार को शुरू करना भी चाह रहे हैं। जी मित्रों, आप सभी को बता दें कि आपने सोचे हैं कि एक एक से दो दिन के अंदर आप भी का ये कारोबार शुरू हो जाएगा। आप उनके लिए बहुत ही ज्यादा जीतोड़ मेहनत कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही वह कार्य आपका शुरुआत होने वाले होते हैं तो दूसरा कोई ना कोई मुसीबत आकर खड़ा हो जाता है और कोई ना कोई अड़चने आकर खड़ा हो जाता है। उस कारोबार की शुरुआत नहीं हो पाते हैं। कोई ना कोई विघ्न बाधाएं आप शिविर के कार्य में जरूर ही आ जाता है। मित्रों में मित्रों, कई बार आप सभी के जन्मकाल में ऐसी स्थिति आई है जब आप बने आंसू आशयों को लेकर बैठे हैं। मित्रों, कई बार आपकी रातों की नींद हराम हो गई है। मित्रों, आप रात में सोते हैं तो मित्रों अचानक आप शब्द का नींद खुल जाता है। कई बार आप बेचैन हो उठते हैं और आपके जीवन काल में इतनी परेशानियां एक साथ आ रही हैं कि मित्रों, कई बार आपको लगता है कि अब मैं क्या करूं, आत्महत्या कर लूं या फिर मर जाऊं तो ही बेहतर होगा। लेकिन मित्रों, हम आपको बता दें कि इंसान का मरना या फिर आत्महत्या कर लेना मित्रों जीवन का सबसे बड़ा पाप है। जी हां मित्रों, जो भी व्यक्ति अपने जीवन काल में आत्महत्या कर लेता है मित्रों, वह इस कलयुग पर सबसे बड़ा पापी इंसान कहलाता है। क्योंकि मित्रों, हम आप सभी को बता दें कि इस जीवन को देने वाला ईश्वर है और उन्हें लेने वाला ही ईश्वर है। दूसरों का फैसला अगर आप स्वयं कर लेंगे तो दूसरों ईश्वर की नजरों में आप सबसे बड़ा दोषी एक प्रकार के हैं। दूसरों क्षमा प्रार्थी इंसान बन जाएंगे। जी हां दोस्तों, इसलिए मित्रों आप बिल्कुल ही ना कहें कि हम ये सब क्रियाएं कर लेंगे। जी हां दोस्तों, मित्रों, हम आप सभी को बता दें कि इस कलयुग में जो भी व्यक्ति ऐसा सोचता है मित्रों, वह अपने जीवन काल में कभी भी आगे बढ़ाने पाता है, तो ऐसा कदम आपको भूलकर भी नहीं उठाना है। जी हां मित्रों, ऐसा कदम बिल्कुल ही कायर लोग उठाते हैं। जी मित्रों, जो लोग अपने जीवन काल में मुसीबतों से लड़ना नहीं जानते हैं मित्रों, वही लोग डरकर ऐसा कदम उठाते हैं। इसलिए मित्रों, आप सभी को क्या करना है अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए मित्रों आपको सही रास्ते का चुनाव करना है। जी हां मित्रों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को उन्हीं के बारे में बताने वाले हैं जिनसे मित्रों आप सभी के जीवन काल में सुधार आएगा।
मित्रों, कुछ गलतियों को आपको अब नहीं करना है। उसके बाद मित्रों, आप सभी के जीवन काल में भाग्य बिल्कुल आप सभी का साथ देगा और भाग्य के साथ मिलते ही आप सभी काल में आपके हर चित्रों से लाभ मिलेंगे। समाज के लोग भी देखते रह जाएंगे कि आपकी तरक्की कैसी हो रही है। शत्रु भी अब आपसे जलते ही रह जाएंगे। बस आपको आगे वीडियो को बिल्कुल ही ध्यान से देखना है। मित्रों, हम आपको बता दें कि हम जानते हैं कि अभी आपके घर की स्थिति ठीक नहीं है। घर में ही आपसी मतभेद चल रहा है, घर में गृह क्लेश चल रहा है। मित्रों, बहुत सारी समस्याएं आपके घर में आ रही हैं। मित्रों, हम आपको बता दें कि जिसने की जिसके लिए आपने सब कुछ किया है। मित्रों, जब आप जीवन काल में मेहनत करते हैं तो मित्रों जी तोड़कर मेहनत करते हैं। ऐसा नहीं कि मित्रों दे चुराते हैं। मित्रों, मेहनत आप बिल्कुल ही मन लगाकर करते हैं। लेकिन मित्रों, आपको बता दें कि जब आपका अपना ही इंसान बुरा साबित हो जाए तो दूसरों में आपको बुरा लगता है कि आपने अपने जन्मकाल के सभी अरमानों को गला दबाकर उनकी खुशियों के लिए क्या नहीं किया। ये तो सुन, उनकी खुशी के लिए आपने क्या नहीं किया। सब कुछ करने के बाद ही जवाब को इरशाद देखने को मिले कि जिसके लिए आपने सब कुछ किया, जिसके लिए आपने रात दिन एक कर दिए, तो वही इंसान आपके खिलाफ खड़ी रहे हैं। वही इंसान आपकी भलाई नहीं चाह रहे हैं। वो इंसान आपके दुख में खड़े नहीं हैं। दूसरों में आपको बहुत ज्यादा बुरा लगता है और अक्सर वह व्यक्ति जिनके लिए आप सब कुछ कर रहे होते हैं, अक्सर वह व्यक्ति आपके लिए बुराई साबित हो जाता है, जिस पर आपने अधिक विश्वास किया, जिस पर आपने सबसे ज्यादा विश्वास किया। मित्रों, वही इंसान आपकी भरोसा तोड़ने लगे। दूसरों से बुरा और कौन सी बात हो सकता है? मित्रों, यश में आपके अपने ही लोग, आपके खास लोग आपको धोखा दे रहे हैं। जी हां मित्रों, आप सभी को बता दें कि आपको आत्मसम्मान को ठेस पहुंचाने में लोग लगे हैं मित्रों, और लगा भी रहे हैं, जिसको मित्रों आपने उंगली पकड़कर चलना सिखाया, जिसको मित्रों आपने आगे बढ़ने के लिए हर एक कार्य किए जो आपको नहीं करना था, वही लोग में आपके कारोबार में बाधा बन रहा है। जीतू आपके जीवन काल में अड़चने बन रहा है, वही लोग आपके शत्रु भी बनते जा रहे हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण ध्यान से आपको इन सभी बातों को ध्यान से रखना होगा, ध्यान से समझना होगा। जी हां मित्रों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को जो बात बताने वाले हैं मित्रों, आप सभी का भाग्य बदलने से कोई इंसान रोक नहीं सकता। और ये शत्रु हैं जो आपको धोखा दे रहे हैं, जो आपको अपना बनकर अभी तक लूट रहे थे। मित्रों, इनका भी नींद हराम हो जाएगा और मित्रों फिर से आप भी चापलूसी करने में लग जाएंगे। लेकिन मित्रों, आपको भूलकर भी इन पर दोबारा यकीन नहीं करना है।
दोस्तों, तो मित्रों आज की इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा। मित्रों, आपकी कुंडली में राजयोग का निर्माण हो रहा है तो ब्रह्म लक्ष्मी नाम का राजयोग का निर्माण हो रहा है। मित्रों, हम आप सभी को बता दें कि यश में आपकी कुंडली में शुक्र समृद्धि नाम का भी शुभ योग का निर्माण हो रहा है, जिनके कारण मित्रों आप सभी के जीवन काल में चार चांद लग जाएंगे। मित्रों, यह राजयोग नहीं है। मित्रों, बहुत सारी योग आप सभी के जीवन काल में बनते आ रहे हैं, लेकिन मित्रों ब्रह्म लक्ष्मी नाम का राजयोग और सुख समृद्धि नाम का राजयोग, ब्रह्म लक्ष्मी नाम के राजयोग में आपके सारे कलह दोष कट जाएंगे और लाभ की प्राप्ति होगी। शांति, सुख, समृद्धि के साथ आपसी भी जीवन परिपूर्ण होगा। सुख, लंबे समय से आप सभी के जन्मकाल में शनि की साढ़े साती चालू थी, लेकिन यह समय समाप्त हो रहा है। हालांकि दोनों कुछ महीने के बाद शनि की साढ़े साती लागू होगा, लेकिन आप सभी को बता दें कि 2025 तक रहेगा। लेकिन मित्रों में अगर आप जीवन काल में बदलाव ले आए, कुछ गलतियां न करें, कुछ सावधानियां रखें, जो सरल उपाय हम आपको बताने वाले हैं। अगर आपने उपाय को सही तरीके से किए तो दूसरा भाग आप भी का प्रबल हो जाएगा। जीवन काल में जो भी बाधाएं हैं वे सारी बाधाएं समाप्त हो जाएंगी और कोई भी मुश्किल अड़चने आपकी काल में दोबारा नहीं आएंगी। इसमें मित्रों आप सभी का भाग्य को हर क्षेत्र में साथ मिलेगा। मित्रों, हर क्षेत्र में आप सभी का भाग्य आपके साथ रहेगा और आप भी अपने भाग्य के ही साथ रहेंगे। आप जिस भी कार्य को अपने हाथ में लेंगे मित्रों, वह कार्य सफलतापूर्वक संपन्न हो जाएगा। दोस्तों, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप अपने घर में ही रहेंगे, भगवान का काम न करेंगे। आप सभी को बता भी रहा है कि बिना कुछ किए ही आपको फल मिलने वाले हैं, तो ऐसा संभव है। मित्रों, यह कलयुग है, यह कर्म का युग है जी। तो जो व्यक्ति कर्म करेगा वही फल पाएगा। अगर आपने पहले कर्म किए हैं तो मित्रों तभी आपको फल मिलेगा। यह बात नहीं है कि मित्रों बैठे इंसान को फल मिल रहे हैं। ये तो सुन, कोई भी कार्य आप हाथ लगाना है तो तभी वह कार्य आप भी कल सफल होगा, बिना हाथ लगाए। मित्रों, चाहे आपका नसीब कितना भी तेज हो, लेकिन दूसरों वह कार्य सफल आपका नहीं होगा। इस बात को आप ध्यान में बिठा लें। जी हां दोस्तों, लेकिन मित्रों आप सभी को बता दें कि ऐसे में ग्रहों की स्थिति प्रबल है, इसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी। यह बात बिल्कुल ही सत्य है। सुख यश में आपको घर में जो भी गृह क्लेश चल रहे हैं, जो मित्रों आप सभी को बता दें कि आपके जीवन काल में जो भी मतभेद की स्थिति आप देख पा रहे हैं, दूसरों वे सारी समस्याओं का कारण आपके घर के आसपास के लोग, जिसको आप अपना समझते हैं, वही लोग आपके घर में क्लेश कर रहा है और फूट डालने की कोशिश भी कर रहा है।
ये तो आपके खिलाफ आपकी पत्नी या फिर आपके बच्चों को भड़काया भड़काया करता है। ये तो आप सभी को बता दें, आपको भी भड़काया करता है। आपकी पत्नी और बच्चों के खिलाफ भी आपको गलत फहमी के अंदर इतना डाल दिया है कि मित्रों, आप सही निर्णय नहीं ले पा रहे हैं। आप दुविधा में फंसी हुई हैं, क्या करें या फिर क्या नहीं करें। दूसरे देश में आपका घर इतना क्लेश रहा है कि दूसरों लगता है कि घर छोड़कर ही अलग हो जाएं। लेकिन दोस्तों, यश में थोड़ा धैर्य रखना होगा। यहां सबके जीवन काल में परिवर्तन होगा तो यश में आपके कारोबार में वृद्धि होगा। मित्रों, रोजगार कारोबार में अड़चने आ रही है, उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा, जहां से मित्रों आपको बेहतरीन सफलता भी मिलेगा। जी हां मित्रों, आप सभी को बता दें कि ऐसे में आपके भाग्य में दूसरों कारोबार में अच्छा दिलाने की मेहनत दिख रही है। अच्छे अच्छे अवसर दिखने की इसमें आपको मौके मिलेंगे। शादी। मित्रों, आप सभी को बता दें कि आपको फोन कॉल से कोई बड़ी डील होने वाली है या मैं आपका कोई बड़े लोगों के साथ मित्रता हो सकता है। दूसरों को ऊंचे लोगों से मित्रता हो सकता है, जिसके कारण आपके जीवन में सफलता मिलेगी। उसे आप सभी को काफी लाभ मिलने वाला है। लेकिन मित्रों, यह लोग आपके अपने लोग नहीं होंगे। यदि ये लोग कोई आपके लिए पराये लोग होंगे जिससे मित्रता पड़ेगी मित्रों, और उसके लाभ भी आप सभी को होगा। लेकिन मित्रों, घर में क्लेश हो रहे हैं तो श्री बाधा बन रहा है। मित्रों, इनमें आपका कुछ गुप्त रूप से शत्रु भी तैयार हो रहा है, तो आपको लगता है कि भला है, आपके सामने मित्रों में हितेशी बनकर सामने आता है कि आपकी भलाई के लिए कार्य कर रहे हैं। लेकिन मित्रों, ये लोग पीठ पीछे खंजर भोंकने के कार्य कर रहे हैं। मित्रों, अगर उन्हें मौका मिल जाए तो मित्रों लोग झुकेगा नहीं। जी हां मित्रों, आपको बता दें कि आपको परेशान करने में कोई भी कसर लोग नहीं छोड़ेगा। बदनाम करने का षड्यंत्र ये लोग रच चुका है। कई बार आपको जेल में भी डालने का प्रयास कर चुका है। लेकिन मित्रों, हम आप सभी को बता दें कि आपका इष्ट देवता भगवान भोलेनाथ, देवों के देव महादेव, तीनों लोकों के मालिक भगवान भोलेनाथ मित्रों आपके ऊपर मेहरबान रहते हैं और यही आपकी रक्षा भी कर रहे हैं, और इन्हीं की वजह से आप सभी के ऊपर ये लोग ज्यादातर कोई मुसीबत नहीं डाल पाते हैं। शादी। मित्रों, आप सभी के ऊपर महाबली बजरंगबली हनुमान जी का भी कृपा है। मित्रों, दोनों का विशेष कृपा शिवकाल में रहती है और इन्हीं के कारण ये लोग आपको ज्यादा परेशान नहीं कर पाते हैं। कोई भी आपको बदनाम कर रहे हैं, करने की कोशिश कर रहा है, तो वही लोग खुद ही परेशान हो रहा है, वह लोग खुद ही बदनाम हो रहा है।
दूसरों में बजरंगबली श्री हनुमान जी के श्रीवास जी, आप सभी की काल में जो भी नुकसान आप सभी का हो रहा है, लेकिन मित्रों अब सुधार भी होने वाले हैं यह। तो मित्रों आप सभी को बता दें कि ईश्वर के ऊपर आप सभी कार्यों को छोड़ दें, आप चिंता न करें, उन्हें कुछ नहीं बोले तो जल्दी देखेंगे। जिस क्षेत्र में आपको नुकसान करने की सोच रहा है उस क्षेत्र में शत्रु खुद ही परेशान हो जाएगा, फिर भी आपको नुकसान नहीं कर पाएगा और उस क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक लाभ मिलेगा। उस कारोबार में आपको अधिक से अधिक सफलता की प्राप्ति होगी, तो यश में आप सभी को रोजगार मिलेगा, वही पार मिलेगा। मित्रों, नए नए कारोबार की शुरुआत आप करना चाह रहे हैं तो यह समय आपके लिए काफी शानदार है। दो, आप शुरुआत अवश्य कीजिएगा। दूसरे, इसकी बात हम आप सभी को बता दें कि कोई फोन कॉल से बड़ी डीलिंग होने की संभावना दिख रही है, उसे तो आपको धन प्राप्ति हो सकती है। रश्मि आपके ऊपर कार्य की बड़ी जिम्मेदारी भी आ सकती है। यश में आपकी, जिनमें थोड़ी सी आप व्यस्त भी रह सकते हैं, कुछ कार्यों को लेकर थोड़ी सी आपकी परेशानी भी रहेगी। घर में मतभेद भी थोड़ा सा रहेगा, लेकिन फिर भी आपके जीवन काल में व्यस्तता होने की संभावना दिख रही है, तो उसमें आप काफी व्यस्त रहेंगे। यश में और आपको देखने को मिलेगा कि आप सही कर रही हैं तो सही समय पर सब कुछ अच्छा भी हो जाएगा। ये तो सुख जिससे दूसरों आपसे भी कुछ बात को समझ में भी आ जाएंगे कि आपने जो भी किया है वो आपके लिए बहुत अच्छा था और सब कुछ बेहतरीन ढंग से संपन्न भी हो जाएगा। इसलिए आप सभी को चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। ये तो समय है जो महत्वपूर्ण मौके हैं, जो ग्रहों की स्थिति है। मित्रों, यश में आपको बदलाव होते होते आप खुद अपनी आंखों से देख पाएंगे। रश्मि, आप अपने कर्म का पूरा फल अर्जित पाएंगे। जितना आप कमाई करेंगे, जितना आप धन में वृद्धि करेंगे, मित्रों वह पहले से बहुत अच्छा होगा और आर्थिक स्थिति आपकी धीरे धीरे बेहतर होती जाएंगी। लेकिन साथ ही साथ थोड़े थोड़े खर्चे भी बढ़ेंगे, लेकिन यह खर्चे आपके काम के ही होंगे। जी मित्रों, यश में पैसे का कहीं भी व्यय न करें, इनमें आपको विघ्न बाधाएं आ सकती हैं, वैसा फल सकता है। जीतू, आपको बता दे कि जो आपने पैसे कमाए हैं उस पैसे को आप अच्छी कार्य में लगाएंगे, जिससे आप सभी को लाभ होगा। अच्छे कार्य आप सभी के लिए बहुत ही अच्छे साबित होंगे। तो मित्रों, इस समय के अंतराल में आपको ध्यान रखना ही कि बेकार की बातों में पड़कर ना तो स्वयं का वक्त बर्बाद करना है और न ही खुद की छवि खराब करना है। इस समय का सदुपयोग करना आपको मित्रों अच्छे से आता है और आप सदुपयोग करने में सफल भी रहेंगे। लेकिन जिंदगी में कुछ ऐसे लोगों का आना इस वक्त होगा जो लोग आपके खिलाफ मित्रों लोगों को भड़काने का काम करेंगे। कुछ लोग आपकी छवि को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। यदि आप जीवन में सकारात्मक नजरिया रखेंगे तो मित्रों आप इसमें भावनात्मक रूप से मजबूत होंगे। गलतियां सबसे होती हैं, ऐसा कौन व्यक्ति है जो गलतियां नहीं करता है? गलतियों से सीखकर वर्तमान को बेहतर बनाने की आप कोशिश करेंगे और आप आत्मविश्वास के साथ नई शुरुआत करेंगे। मित्र, अपनी क्षमताओं पर भरोसा रखें और बिना सोचे समझे दूसरों की नकल करने से नुकसान हो सकता है। मित्रों, थोड़ा सा समय बच्चों के साथ बिताएं, क्योंकि जीवन में बच्चों के साथ समय बिताने से आपको अलग ही खुशियों का अनुभव होगा। बिजनेस की जिम्मेदारियां इस वक्त आपके ऊपर बार ऐच सकती हैं। मित्रों मित्रों जिम्मेदारियों के बोझ तले आप खुद को महसूस करेंगे और बता देते हैं कि जरूरी कामों को प्राथमिकता दें। जो काम जरूरी हैं पहले उन्हें निपटा लें। दूसरों की सलाह पर भी फैसला बिल्कुल ना करें। मित्रों, क्योंकि आप यदि किसी के दबाव में आकर कोई फैसला लेंगे तो वह फैसला नकारात्मक साबित हो सकता है। नौकरी में लापरवाही से अधिकारियों की डांट आपको सुननी पड़ सकती है, इसलिए लापरवाही जैसे शब्द को अपने जीवन से इस वक्त दूर कर दें। पारिवारिक माहौल व्यवस्थित और शांतिपूर्ण रहेगा। मित्रों, एक्स्ट्रा मटेरियल अफेयर से आपको परेशानी हो सकती है, थोड़ा सा सावधान रहें। सभी कामों पर ध्यान दे पाने से तनाव और डिप्रेशन की स्थिति रहेगी और सहज तरीके से अपने कार्य आपको करते रहना है। नई ऊर्जा के साथ काम को करने की कोशिश करनी होगी। किसी एक ही लक्ष्य पर पूरी तरह से ध्यान देकर योजना बनाएं और उस पर टिके रहने की कोशिश करें। जीवन में आपको बड़ा बदलाव नजर आएगा और इस बदलाव के कारण अन्य पहलुओं को अपने पक्ष में करना आपके लिए संभव हो सकता है। मित्रों, करियर से जुड़ा कोई निर्णय लेने से पहले पैसों से संबंधित बातों का ध्यान रखें, क्योंकि आप निर्णय तो ले रहे हैं, लेकिन मित्रों कुछ बातों का ध्यान रखना है। रिलेशनशिप में सकारात्मकता बनाए रखें और आपके द्वारा किए प्रयत्न में सेहत में बदलाव नजर आएगा। मित्रों, साहित्य, कला, लेखन, संगीत, फिल्मों या खेल जैसे रचनात्मक क्षेत्रों से जुड़े लोगों को अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करने के अवसर मिलेंगे और आकर्षक सौदे हाथ लग सकते हैं। आप स्वयं के लिए मित्र, यश एवं कृति भी अर्जित कर पाएंगे। और बता देते हैं कि इस वक्त जिंदगी बहुत अहम रोल से गुजर रही है। आपकी कोई खास कोशिश सफल हो सकती है, जिसके चलते जीवन में सकारात्मकता और खुशियों के कुछ पल मिलेंगे। उपलब्धियां और तारीफ आपको मिलती हुई दिखाई दे रही हैं। पुरानी परेशानी और बेचैनी से आपको राहत मिलेगी। मित्रों, लापरवाह बिल्कुल नहीं रहना है और बाहरी गतिविधियों में आवाजाही से परहेज रखें। फायदा नहीं होगा, बल्कि समस्याएं ही रहेंगी। खर्चा बढ़ने से इसका असर आपकी नींद और सुकून पर भी पड़ सकता है और बिजनेस में इस वक्त छोटे मोटे उतार चढ़ाव रहेंगे। मार्केटिंग के कामों पर पूरा ध्यान दें। मित्रों, अच्छे ऑर्डर मिल सकते हैं और नौकरी पेशा लोगों को विशेष जिम्मेदारी मिल सकती है, जिसके नतीजे सुखद रहेंगे। भावुकता दाम्पत्य जीवन में मधुर और प्रेम संबंधों में नजदीकियां बढ़ाएगी और जोड़ों का दर्द या कोई पुरानी परेशानी बढ़ सकती है।
मैट्रिक परेशानी बढ़ाने वाली चीजें बिल्कुल भी न खाएं और दुविधाओं से खुद को दूर रखें। लेकिन जितनी बातें आप नजरअंदाज करेंगे उतनी आपकी दुविधा बढ़ती हुई नजर आ रही है। निर्णय लेते समय भावनाओं का प्रभाव अधिक ना रहे, इस बात का ध्यान रखना होगा और परिवार के लोगों के साथ स्पष्ट चर्चा करने की जरूरत है। मित्रों, काम से संबंधित चिंता रहेगी, लेकिन जब तक आप काम में बदलाव नहीं करते तब तक परिस्थिति भी नहीं बदलेगी। यदि काम में परिवर्तन करना है तो आप मित्रों कर सकते हैं। पार्टनर के व्यवहार के कारण परेशानी से जुड़ा कोई प्रलेख आपको मित्रों परख कर लेना है। मित्रों बता देते हैं कि जीवन में जिस सकारात्मकता की आप कमी महसूस कर रहे थे वही सकारात्मकता मिलने वाली है। घर में अनुशासन और अच्छी व्यवस्था रखने में आपकी खास मदद रहेगी। अपने काम करने के तरीकों को बेहतर बनाएं, इससे आपको उपलब्धियां मिल सकती हैं। आर्थिक स्थिति बेहतर होगी और फैसले लेने में आपको परेशानी हो सकती है। अनुभवी इंसान से आपको सलाह लेनी है। मित्रों, किसी भी तरह का बदलाव आपको नहीं करना है। धैर्य और शांति से समय बिताना ही इस समय कामकाज में खड़े फैसले लेने की जरूरत है। कलात्मक और ग्लैमर से जुड़े बिजनेस करने वालों को सफलता मिलेगी। मित्रों, पार्टनरशिप वाले बिजनेस में फायदा होगा और नौकरी में लापरवाही से आप मुसीबत में पड़ सकते हैं। घर की व्यवस्था अच्छी रहेगी जिससे आपको सुकून मिलेगा और शादीशुदा लोगों का अपोजिट जेंडर से मेलजोल रखने से हानि हो सकती है। सेहत संबंधित कोई समस्या होने पर नियमित चेकअप कराएं और दवाइयों का नियमित रूप से सेवन करते रहें। मित्रों मित्रों प्रोफेशनल वातावरण में उस स्पेशल व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है। साथ ही मित्रों, कुछ चीजों से आप तनाव मुक्त हो सकते हैं। करियर या पर्सनल लाइफ में यदि कोई परेशानी बनी हुई है तो वह जल्द ही हल हो जाएगी। अपने मन में कोई नकारात्मक भाव न आने दें और काम में पूरा फोकस बनाए रखें। व्यवसाय के लिए दिन बहुत ही लाभकारी रहेगा। इसका पूरा फायदा परिस्थिति में अपने आप को स्थिर बनाए रखेगा। साथ ही मित्रों।